Chhattisgarh के sukma में रविवार देर रात CRPF जवान ने अपने साथियों पर AK-47 से फायरिंग कर दी। जब इस केस की पड़ताल की गई तो पता चला कि आरोपी जवान रितेश मानसिक तौर पर बीमार था। CRPF के उच्च पदस्थ सूत्रों ने बताया कि रितेश एक मानसिक रोगी है, इसी वजह से उसे हथियार भी वापस ले लिए गए थे, लेकिन रितेश ने किसी और जवान का हथियार उठाकर फायरिंग कर दी। CRPF सूत्रों ने जानकारी दी है कि ऑपरेशन एरिया में हर जवान पूरे समय अपने साथ हथियार रखता है। केवल इस तरह के साइको केसेस के मामले में जवान को हथियार नहीं दिए जाते। घटना की पिछली रात रितेश का किसी से विवाद हुआ था। इसके बाद ही उसने किसी और के हथियार से वारदात को अंजाम दिया। कोटा विकास खंड के ग्राम लिंगनपल्ली में CRPF की 217 बटालियन का कैंप है। देर रात करीब सवा तीन बजे CRPF जवान रितेश रंजन ने अपने साथियों पर फायरिंग कर दी। गोली लगने से दो जवानों की मौके पर ही मौत हो गई। इसी कैंप में पिचासी बटालियन के जवानों का भी कैंप है। घायल पांच जवानों को कैंप से करीब 11 किलोमीटर दूर तेलंगाना स्थित भद्राचलम के अस्पताल ले जाया गया। वहां पर इलाज के दौरान दो जवानों ने दम तोड़ दिया, जबकि दो अन्य जवानों की हालत गंभीर है। फायरिंग में चार जवानों की मौत हो गई, जबकि तीन घायल हैं। इनमें से दो जवानों की हालत बहुत गंभीर बताई जा रही है। फायरिंग करने वाले जवान को हिरासत में ले लिया गया है। फायरिंग की घटना में मारे गए तीन जवान बिहार के रहने वाले हैं, जबकि एक पश्चिम बंगाल का निवासी था। चौथे जवान को लेकर अभी जानकारी नहीं मिल सकी। मृतक जवानों में बिहार निवासी धानजी, धर्मेंद्र कुमार और राजमणि कुमार यादव व पश्चिम बंगाल निवासी राजीव मंडल शामिल हैं। इनके अलावा जवान धर्मेंद्र कुमार सिंह, धर्मात्मा कुमार और मालया रंजन महाराणा घायल हुए हैं। CRPF अफसरों ने बताया है कि आरोपी जवान को पुनर्वास केंद्र में भेजना ही इसका एकमात्र समाधान हो सकता है। जब तक उसे वहां नहीं भेजा जाता तब तक उसे फोर्स के बेस, ग्रुप सेंटर या कॉम्पोजिट हॉस्पिटल से दूर रखा जाना चाहिए, जहां वो आसानी से हथियारों तक ना पहुंच सके। इस मामले में अभी तक इतनी ही जानकारी मिल पाई है। आगे की जानकारी जानने के लिए देखते रहें ग्लोबल नाउ 24/7। मैं तुषार मिलूंगा आपसे अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।